आज मैं आपके लिए गेहूं के आटे का नाश्ता लेकर आई हूँ। इसे आप घर की रखी चीज़ों से बनाकर तैयार कर सकते हैं और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं और ये नाश्ता हेल्दी भी है क्योंकि हमने इसे गेहूं के आटे से बनाया है। चलिए फिर रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। एक बड़े बर्तन में एक कप गेहूं का आटा लेंगे। इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच अजवाइन। अजवाइन को हम हाथों के ऊपर मसलते हुए डालेंगे, इससे हमारे नाश्ते में बहुत अच्छी खुशबू आएगी। और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच कसूरी मेथी, आधा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च डाल देंगे। अब हम इसमें नमक डालेंगे। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालें। मोयन के लिए तीन चम्मच रिफाइंड ऑयल डाल देंगे। इन सारी चीज़ों को हाथों से अच्छे से मसलते हुए मिक्स करेंगे ताकि मोयन आटे में अच्छे से लग सके। आटे में मोयन हमने लगा लिया है। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक डो तैयार करेंगे। इस डो को ना ही तो ज़्यादा हम टाइट रखेंगे और ना ही ज़्यादा सॉफ्ट रखेंगे। इसका हमें एक सेमी सॉफ्ट डो लगाना है, यानी कि ना ज़्यादा टाइट हो और ना ही ज़्यादा सॉफ्ट हो। आटे को अब हम ढककर रेस्ट पर रख देते हैं और तब तक हम फिलिंग बनाकर तैयार कर लेंगे। मैंने यहाँ पर दो उबले हुए आलू लिए हैं। इसमें हम थोड़ा सा नमक डालेंगे, लेकिन नमक हम थोड़ा सा कम ही डालेंगे क्योंकि हमने आटा लगाते समय आटे में भी नमक डाला है। आधा चम्मच से थोड़ा सा कम गरम मसाला डालेंगे, आधा चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच अमचूर पाउडर डालेंगे। अगर आपके पास अमचूर पाउडर ना हो तो इसकी जगह पर आप चाट मसाला भी डाल सकते हैं। दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे और बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी डालेंगे। अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। आलू को हम मैश करते हुए मिक्स करेंगे ताकि आलू के बड़े टुकड़े ना रहें। आटा भी हमारा अच्छे से सेट हो चुका है। इसे हम एक से दो बार और मसल लेंगे और इसमें से हम नींबू के साइज़ की बॉल तोड़ लेंगे। इसमें से हम एक लोई लेंगे और इसे हाथों के ऊपर गोल-गोल घुमाते हुए चिकना कर लेंगे। इसी तरह से हम सारी लोइयां बनाकर तैयार कर लेंगे। अब हम एक लोई लेंगे और इसे हम बेलेंगे। पूड़ी से हमें बड़ा बेलना है और पूड़ी से पतला रखेंगे। इसके ऊपर हम दो से तीन बूंद तेल डाल देंगे और इसे हम पूरे में हाथों से फैला देंगे। इसे हम दोनों तरफ से उठाते हुए इस तरह से फोल्ड कर देंगे। अब हम दोनों किनारों को भी उठाएंगे और एक के ऊपर एक रखकर चिपका देंगे और इसका हम एक चौकोर बॉक्स बनाकर तैयार कर लेंगे और इसे हम फिर से बेलेंगे। अगर आपको लगे इसे बेलने में कि ये चिपक रहा है तो इसके ऊपर आप सूखा आटा लगा सकते हैं। इस तरह से आटे में बहुत सारी परत बन जाती है और ये बहुत ही खस्ता बनकर तैयार होता है। और इसके एक कॉर्नर पर हम एक से डेढ़ चम्मच आलू का मसाला रखेंगे। इसके चारों तरफ हम पानी लगाएंगे ताकि ये फ्राई करते समय खुले नहीं। अगर आप इसे पानी लगाकर नहीं चिपकाएंगे तो हो सकता है ये फ्राई करते समय खुल जाए। अब हम इसके एक कॉर्नर को उठाएंगे और दूसरे कॉर्नर के ऊपर इसे चिपका देंगे। साइडों से भी दबाते हुए चिपकाएंगे। नाश्ते को आप इस तरह से भी फ्राई कर सकते हैं, लेकिन हम इसे किनारे से थोड़ा सा कट कर देंगे जिससे कि नाश्ता हमारा दिखने में अच्छा लगेगा और एक शेप का बनेगा। साइडों का बचा हुआ आटा फिर से यूज कर लेंगे। इसी तरह से हम सारा नाश्ता बनाकर तैयार कर लेंगे। अब हम इन्हें फ्राई कर लेंगे।
मैं इन्हें शैलो फ्राई कर रही हूँ, आप चाहें तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। ऑयल मैंने यहाँ पर मीडियम गरम रखा है। एक एक करके हम नाश्ता पैन में डाल देंगे और ये एक तरफ से हल्के से सिक जाएंगे तो इन्हें हम पलट देंगे और इन्हें हम लो मीडियम फ्लेम के ऊपर फ्राई करेंगे, जिससे कि ये अच्छी क्रिस्पी फ्राई हो जाए। इन्हें हमने दोनों तरफ से गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लिया है। और दोस्तों, जब हम पूड़ियाँ बेलकर इस नाश्ते को बनाते हैं तो इसमें बहुत सारी लेयर बन जाती है, जिसकी वजह से ये पेटीज बहुत खस्ता और परतदार बनती है। और ये आपको बाजार के समोसा और पेटीज से ज़्यादा टेस्टी लगेंगे और ये बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है, क्योंकि हमने इसे गेहूं के आटे से बनाया है और इसे हमने कम ऑयल में फ्राई किया है। इसे बनाना भी बहुत आसान है और ये कम समय में बनकर तैयार हो जाता है। आपको मेरी आज की रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। और इसे आपको देखकर ही पता लग रहा होगा कि ये कितना खस्ता और क्रिस्पी बना है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ रेसिपी को शेयर करें और मेरे चैनल Shyam Kitchen को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलूंगी आपसे एक नई रेसिपी के साथ।